वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारे नए आने वाली वीडियो का सबसे पहले आपको पता चले। तो चले स्टार्ट करते हैं वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि buffer memory क्या है। डिफिनीशन देखते हैं। Buffer memory is a reserve area of the RAM that is used for the collection of pieces of the information.
आप लोग जानते हैं कि रैम आपके प्राइमरी मेमोरी और मेन मेमोरी कहलाता है। आपके स्क्रीन पर जो कुछ भी प्ले हो रहा होता है और वो सब रैम के मदद से होता है, या जैसे आप पेन ड्राइव लगाते हैं सिस्टम में, या इंटरनेट चला रहे हैं, या इंटरनेट से कोई डेटा डाउनलोड कर रहे हैं अपने कंप्यूटर में, तो ये, ये डेटा सबसे पहले रैम में आता है और रैम में एक स्पेशल एरिया में कलेक्ट होता है, क्योंकि जो डेटा ट्रांसफ़र होता, होकर आता है आपके सिस्टम में वो ब-, वो तो या बिट्स के, उम, फॉर्म में होगा या छोटी-छोटी पीसेस के फॉर्म में आता है।
तो अब ये देखते हैं कि हमारे पास एक फाइल है वन जी बी का, और वन जी बी का डेटा एक आप इंटरनेट या पेन ड्राइव से अपने सिस्टम में कॉपी कर रहे हैं या डाउनलोड कर रहे हैं। तो जब ये ट्रांसफ़र होगा तो क्या ये एक जी बी का फाइल एक साथ ही पूरा आ जाएगा आपके सिस्टम में? तो नहीं, ये जो फाइल है या बिट्स या बाइट्स या किलो बाइट्स जो भी सिस्टम के अकॉर्डिंग ट्रांसफ़र सिस्टम होता है उसके थ्रू ये आपके सिस्टम में आएगा। तो रैम को डेटा यूज़ करने के लिए एक स्पेशल प्लेस चाहिए होता है। तो फाइल साइज में बड़े होते हैं, एक साथ ट्रांसफ़र नहीं होते, तो उस रैम अपने स्पेशल एरिया में कलेक्ट करता है और इसी स्पेशल एरिया को बफरिंग मेमोरी कहते हैं। डेटा वहाँ पर कलेक्ट करते हैं और उसके बाद जब वो फुल फाइल कलेक्ट हो जाता है तो रैम आगे कर देता है प्ले करने के लिए।
जैसे आप ये देख ले, आपके सामने एक पिक्चर है, ये पूरा एक रैम का स्ट्रक्चर बना हुआ है। देखा जाए तो अदर सोर्सेज से डेटा आ रहा है buffer memory में, और buffer memory में ये कलेक्ट हो रहा है, जमा हो रहा है। एक पर्टिकुलर अमाउंट में जब ये डेटा इस बफरिंग मेमोरी में स्टोर हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा, तो उसके बाद ये जो है बफरिंग मेमोरी ये इस डेटा को मेन मेमोरी में ट्रांसफ़र करता है एग्जीक्यूशन के लिए। और एग्जीक्यूशन जब हो जाती है तो उसके बाद ये डेटा जो है कंप्यूटर के स्क्रीन पर प्ले हो जाता है। इसके लिए समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। अगर इंटरनेट पर आप वीडियो देख रहे हैं और वीडियो रुक जाती है, जैसे लोग कहते हैं कि वीडियो बफरिंग कर रही है, तो एक्चुअली में इसी का मीनिंग ये होता है कि वीडियो ट्रांसफ़र होकर buffer memory में आती है, फिर वो रन हो जाती है।
तो अगर इंटरनेट की स्पीड डाउन हो या आपकी सिस्टम कंप्यूटर की स्पीड कम है तो जो डेटा है वो प्रॉपर स्पीड में ट्रांसफ़र नहीं होता बफरिंग मेमोरी में। तो इसी वजह से ये वीडियो या डेटा जो है वो रुक जाता है। और दूसरी अगर आप देखें तो अगर आपके इंटरनेट और कंप्यूटर की स्पीड अच्छी है तो आपकी डेटा ट्रांसफ़र जल्दी होगा और आपकी वीडियो बफरिंग नहीं करेगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।